नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका सौरभ एजुकेशन प्रो में। तो इस सेशन में हम कुछ कीबोर्ड के शॉर्टकट्स को जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं सेशन। अगर जो आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, in Microsoft Excel control plus down जो एरो की है, कंट्रोल की, और जो डाउन एरो की होती है ये वाली, ये वाली, ठीक है, इसका किस स्प्रेडशीट में किस सेल की मूवमेंट के लिए होता है? तो इसका होता है एंड ऑफ कॉलम, कॉलम के बिल्कुल एंड में पहुंचने के लिए। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। In Microsoft Excel control plus right arrow की, राइट एरो की ये वाली और कंट्रोल, इसका उपयोग किस लिए होता है? इसका होता है एंड ऑफ रो में पहुंचने के लिए। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। एस्केप के जो एस्केप की की होती है कीबोर्ड में, वो उसको किस चीज़ के लिए यूज़ नहीं की जाती? तो वो सिर्फ वो क्या कहते हैं इसके लिए आपका रन ए सेलेक्टेड कमांड इसके लिए यूज़ नहीं की जाती। ये इन सब के लिए यूज़ की जाती है, एक डायलॉग बॉक्स को क्लोज़ करने के लिए, किसी भी कमांड को कैंसिल करने के लिए, और close a selected drop down list, इन सबको क्लोज़ करने के लिए की जाती है, बट किसी चीज़ को रन करने के लिए नहीं की जाती है एस्केप की। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। If you want to open my computer on your computer you will press. तो माई कंप्यूटर खोलने के लिए क्या प्रेस करेंगे? विंडोज़ प्लस ई को, इससे आपका माई कंप्यूटर खुल जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। To add a date stamp to worksheet we press. तो जो आपकी वर्कशीट होती है उसमें डेट स्टैम्प को ऐड करने के लिए कौन सी की यूज़ करते हैं? कंट्रोल प्लस सेमी कॉलन। ठीक है, ये कॉलन के साथ में ही होती है सेमी कॉलन। कॉलन ये होते हैं जो दो ऐसे बिंदु से लगे रहते हैं, इनको कॉलन कहते हैं, और ये सेमी कॉलन होती है जो एक बिंदु के साथ एक कोमा होता है उसको सेमी कॉलन कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। To move the to move to the beginning of a line कौन सी की प्रेस करते हैं? होम की। किसी भी लाइन के शुरू में जाने के लिए होम की को प्रेस करते हैं। ठीक है, अगर जो आप किसी भी लाइन के शुरू में जाना चाहते हैं पैराग्राफ की, तो आप होम की प्रेस के रखें तो आप बिल्कुल फर्स्ट में पहुंच जाएंगे लाइन के। ठीक है, तो which of the following function key activate the speller. जो स्पेल चेक होता है वो किस की को दबाने से हो जाता है? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जब हम स्पेलिंग को चेक करते हैं तो किससे करते हैं? वो एफ सेवन प्रेस करेंगे आप, डायरेक्ट शॉर्टकट की है ये एफ सेवन की, तो स्पेलिंग चेक हो जाएगी आपकी। ओके, नेक्स्ट देखते हैं।
तो जो what is the shortcut key to open dialog box, a dialog box को खोलने के लिए जो शॉर्टकट की वो क्या है, वो है कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व। इसको अगर जो आप प्रेस करेंगे कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व को तो एक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, to make the number pad activate at the directional arrow you will press, कौन सी की को प्रेस करेंगे, नम लॉक को। नम लॉक को प्रेस करेंगे तो जो आपका नंबर पैड है वो एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। और इसे दोबारा प्रेस करेंगे तो ये बंद हो जाएगा। फिर नम लॉक वो आपका जो की पैड है जिसमें नंबर्स होते हैं वो काम नहीं करेगा अगर बंद रहेगा तो। और इसको ओपन कर और इसकी ओपन करेंगे तो ये चालू हो जाएगा। तो टू टाइप कैपिटल लेटर्स, कौन सी की यूज़ की जाती है कैपिटल लेटर्स में टाइप करने के लिए, एक तो शिफ्ट को और एक कैप्स लॉक को, इन दोनों को यूज़ करते हैं, बोथ बी एंड सी। मतलब आप शिफ्ट को दबा के कोई जो वर्ड है वो प्रेस करेंगे तो वो भी कैपिटल में हो जाएगा और कैप्स को करेंगे तो वो भी कैपिटल लेटर्स में होगा। नेक्स्ट देखते हैं, which key is used in the combination with another key to perform a specific task. तो किस की का उपयोग मतलब विशिष्ट कार्य करने के लिए, मतलब एक इसकी सहायक कुंजी होती है, ये होती है कंट्रोल की। कंट्रोल के साथ आप कोई भी की प्रेस करेंगे तो उसकी सहायक कुंजी होती है कंट्रोल, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, what is the shortcut key used for opening task manager in window. तो विंडो में जो टास्क मैनेजर होता है, कौन कौन से आपके विंडो में टास्क चल रहे हैं, कौन कौन से आपने एप्लीकेशन ओपन की हुई है, उसको देखने के लिए कौन सी की यूज़ की जाती है, control plus shift plus escape. Okay, next देखते हैं, what is the shortcut key for centering. जो वर्ड एम एस वर्ड में जो किसी भी चीज़ को सेंटर में लाने के लिए कौन सी की को प्रेस करते हैं, कंट्रोल प्लस ई को। इसको आप शॉर्टकट की को प्रेस करेंगे तो सब चीज़ें जो पैराग्राफ है आपका वो सेंटर में आ जाएगा, बिल्कुल बीचों बीच। नेक्स्ट देखते हैं, a key that will erase information from the computer memory and the characters on the screen. कौन सी की है, ये है डिलीट की। इससे हम सब कुछ स्क्रीन से हटा सकते हैं और कंप्यूटर की मेमोरी से भी डिलीट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। और आप अगर जो शिफ्ट के साथ डिलीट करेंगे, मतलब शिफ्ट के साथ जो डिलीट की की को प्रेस करेंगे तो वो रिसाइकिल बिन में भी नहीं जाएगी, वो डायरेक्ट डिलीट हो जाएगी पूरे आपके कंप्यूटर से ही, ठीक है। If you open a menu and then decide you don't want to select an option after all, click the menu title again और press the Blank key to close the menu, मतलब किसी भी मेन्यू को आपने मेन्यू खोला पर लेकिन आप उसको बैक जाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे, कौन सी की प्रेस करेंगे, करेंगे एस्केप की को प्रेस। इससे कोई भी जो हम ओपन करते हैं वो बंद हो जाता है, कोई भी डायलॉग बॉक्स, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, which key should be press to start a new page in M S Word. तो कोई भी नया पेज ऐड करने के लिए कौन सी की यूज़ करता है, कंट्रोल प्लस एंटर को, शॉर्टकट की है, इसको आप डायरेक्ट प्रेस करेंगे तो एक नया पेज खुल जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, Key like control shift alt in keyboard of a computer are known as. तो ये कौन सी की जानी जाती है, मॉडिफायर का काम करती हैं ये, मतलब कोई भी फंक्शन की होती हैं, आप इसके साथ कोई भी और की प्रेस करेंगे तो ये मॉडिफायर का काम करेंगी, मतलब मॉडिफाई कर देंगी इस कमांड को, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगर आप कंट्रोल प्लस वी कुंजी दबाते हैं, मतलब when you press control plus V तो क्या होता है, तो ये होता है कि the selected item in pasted from the clipboard. तो इस जो पेस्ट करने के लिए हम किसी भी चीज़ को जब कॉपी करके पेस्ट करते हैं तो कंट्रोल प्लस वी दबाएंगे, कंट्रोल प्लस सी से तो वो कॉपी होता है और कंट्रोल प्लस वी से वो पेस्ट हो जाता है। और अगर जो आपका कोई गलती से कुछ चीज़ डिलीट हो गया है तो कंट्रोल प्लस जेड करेंगे तो वो अंडू हो जाएगा, मतलब वापस आ जाएगा आपका, ठीक है। तो ये कुछ शॉर्टकट कीज़ थी। अगर जो आपको ये सेशन पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो को वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर जो आप इसका PDF चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर मुझे मैसेज कीजिए, ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल की, आप इस पर मैसेज कीजिए, आपको इसका PDF भी मिल जाएगा। तो so thank you very much.